है हलो है 6D एच्छा है कि 6D Mark 2 अच्छा है वीडियो बनाते हैं हाँ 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 हेलो फ्रेंड्स मेरा नाम है अदील अक्रम और आप देखने मेरा यूट्यूब चैनल आज की वीडियो में आपको बताँगा 6D अच्छा है कि 6D Mark 2 अच्छा कौंसा कैमरा बेस्ट है क्योंकि दोनों दो इस कैमरा आगे हैं मार्केट में एक 6D और 6D Mark 2 और इनका कंपारिजन करते हैं और यह जी कैनन यह वाइस 6D जो के फुल फ्रेंड कैमरा 6D Mark 2 भी फुल फ्रेंड कैमरा और यह है कैनन यह 6D Mark 2 दो कैमरा हैं लेकिन इनका वर्जन चेंज है एक 6D और एक 6D Mark 2 है सबसे पहले कंपारिजन करते हैं पहले लाइन लगा लगा लेते हैं इस साइट पर 6D आएगा इस साइट पर 6D Mark 2 हैगा हम वह फीचर्स की बात करेंगे जो इनमें चेंज है कुछ फीचर्स हैं जो इन तरह की डलती है ऐसा नहीं है कि 6D Mark 2 में दूसरी बैटरी बैटरी लंदी थोड़ा सा यह डिफ्रेंश है कि इसमें 6D Mark 2 में जो बैटरी डलती है वह थोड़ी सी लेटस टेकनोलोजी की है मतलब LPE 6N series की थोड़ी सी बैटरी है यानि कि अगर 6D की बैटरी है उसे थोड़ी सी बैटरी का बैकप इसका थोड़ा ज्यादा है और यह जो कैमरा है 6D Mark 2 यह लेटस्ट कैमरा है और इसलिए थोड़ी सी अपग्रेडेशन की है बैटरी के अंदर अब सबसे पहले Megapixel हम देखेंगे Megapixel किस कैमरे के ज्यादा है 6D Mark 2 जो के 26 Megapixel का और 6D जो है वो 20 Megapixel का यानि कि इस मुकाबले में next series है जो वो 26 Megapixel का और वो लेटस्ट कैमरा और पावरफुल Megapixel का और यह 20 Megapixel का 20 Megapixel भी कम नहीं होते है 1080 वीडियो बनाता है 6D Mark 2 60fps 1080 वीडियो बनाता है 6D 30fps यानि के 30fps और 720 दोनों सेम बनाते हैं दोनों 60fps पर सेकंड पर बनाते हैं 720p 6D Mark 2 जिसमें Digic 7 sensor यूज किया गया इमिज प्रोसेसर बहुत फास्ट है और 6D जिसमें इमिज प्रोसेसर फाइफ प्लस है प्रोसेसर का नहीं है फाइफ प्लस दोनों कैमरा जेपीजी और पिक्चुर्स दोनों बनाते हैं 6D Mark 2 का जो राव वाला सॉफटर है वह लेटस्ट सॉफटरा 4 सीरिस का डिजिटल फॉट प्रोफेशनल 4 जो के इसनकी वेबसर्ट से डाउनलोड होता है कैमरा के नीचे एक सीरियल नमबर है वह सीरियल नमबर आप जब वेबसर्ट पर डालते हैं तो फिर उसका सॉफटर डाउनलोड हो जाता वहां से अब बात आती है ऑट दूसरा दुबारा से उसने फोकस कर लिया अगर आप इसको वीडियो में इस तरह करेंगे तो यह बिल्कुल बलर कर देगा यह ऐसा नहीं है इसको मैनुल फोकसिंग करना पड़ता यह वाला फोकस रिंग है जिससे आप इसको फोकस करते हैं सब्जेक्ट को पकड़ने के ल दोनों कैमरा के जो व्यू फैंडर वा और नाइनटी सब्सक्राइट और इत्ता बड़ा फरक नहीं है क्यों बातें लिग दयते हैं कैमरा वाले यह मुझे बहुत कभी-कभी गुसा आता है न चीजों पर तो जो पीछे से यह दोनों बाड़ी जाओ कुछ इस तरह से आप और यह है 6D Mark 2 और यह है 6D दोनों पीछे से काफी फिमिलर हैं सेम सेम लेकिन जो 6D Mark 2 यह इसकी और यह जो सबसे मुझे फिचर इस 6D Mark 2 में बहुत जादा पसंद आया इसकी फिलिपबल सक्रीन यह अगर आप लॉगिंग कर रहे हैं और कुछ बनाना चाहते हैं व्लॉगिंग से रेलेटेड तो यह देखें इसकी स्क्रीन टोटली फिलिपबल आपके अपनी व्लॉगिंग कर सकते हैं और इस तरह से कोई भी क्रेयर कर सकते हैं ounce अर्द कारीटर के लिए यह कैमरा बहुत अच्छा और कम बज़र में कैम्रा और इसके प्राइज उद्टिमेटी और बेफ़ाइज के कि B&H के प्राइज पे इसकी क्या रेंज है ISO 6D Mark II का जो ISO है वो प्रोक्सिमेटली 40,000 तक जाता है यानि कि लो न्वाइस में ज्यादा अच्छा चलेगा ऐस कंपेर टू पुराने वाले वर्जन से यह लेटस कैमरा तो ज्यादा अच्छा चलता है लो न्वाइस पे लो लाइ 4-105 लेकिन IS-1 यह वाला लेंज जो है IS-1 और यह वाला जो लेंज है वो IS-2 टेकनोलोजी का दोनों कैमरा में माइक का जैक है अगर आप इसके आपर व्लॉगिंग अला कैमरा लगाना चाहते हैं तो दोनों कैमरा उसके लिए यह कंपैटिबल है ऐसा नहीं है कि एक के साथ माइक का जैक नहीं है दूसरे के साथ नहीं है लेकिन दोनों में हैड़फून का जैक नहीं है यानिक अब सुन नहीं सकते हैं कि क्या रिकॉर्डिंग आरी जैसे के 5D Mark 3 यह मेरा फेवर्ट कैमरा इसके अंदर माइक का जैक है इस तरफ और दूसरी तरफ जो है वह है वह य यहां पर यानिके जब मैं रिकॉर्डिंग कर रहा होता हूं तो अक्सर ऐसे होता है कि मुझे पता नहीं हो रहा होता कि क्या रिकॉर्डिंग नहीं हो रही है यहां क्या और वाइस क्या आ रही है जो अगर इंटर्व्यू रिकॉर्ड कर रहा है किसी के तो मुझे सुनना हो चाहता है headphone में कि खुलियर और रही आज है करें अंग उसके आधे नहीं च्छ गणी है U libro के सब्सक्राइए अशके सब्सक्राइब नहीं है और इस अंगे सब्सक्राइब की उच्छी ऐच्ञ करेव Ce इस बोडी का कितना वेट है 6D Mark 2 का और 6D का कितना वेट है 6D Mark 2 का 685 ग्राम है और 6D का जो वेट 796 ग्राम अप्रोक्सिमेटली 6D का वेट है और 6D Mark 2 का उसे कम वेट है थोड़ा सा अगर आप गिंबल पर लगाते हैं तो आपको बिल्कुल एक्जेक्ट बड़ा अच्छा मिल जाएगा के 600 ग्राम की बाड़ी अप उस पर लगाते हैं तो गिंबल का अगर तू केजी पेलोड है तो बहुत अच्छा चलती है बाड़ी और आटो फॉकसिंग में आप आगे पीछे होते हैं तो बड़ी जल्दी यह सब्जेक्ट को पकड़ लेती है 6D Mark 2 दोनों फुल फ कर दो दो बाड़ी?